हेलो शुडेंट आप लोगों के अपने चैनल राठोर एजुकेशन पॉइंट में बहुत बहुत सवागत है अगर चैनल पर पहली वारा है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा काफी शुडेंट मेरे को बोल रहे थे सर एडमिट कार्ड कब आएगा पर इक्षा कब होगा क टेश्ट स्रीज को लॉंच किया और काफी ज्यादा आप लोगों ने प्यार दिया इस पर सर बहुत सारे लोग जवाइन कर रहे हैं तो जो लोग जवाइन नहीं किये कर लिजेगा क्योंकि सर मैंने फी बहुत ही कम रखा है सर ताकि हरे कशुडेंट टेश्ट स्रीज 90 कोशन पूछे जाते हर टेश्ट स्रीज में एक टेश्ट स्रीज फर्स्ट टेश्ट स्रीज सारे लोगों के लिए फ्री है सर फर्स्ट टेश्ट स्रीज सारे लोग डेमों के तोर पे आपको दिया गया यानि कि फर्स्ट टेश्ट स्रीज सारे लोग आप डाउनलोड करिए प्ले स्टोर में जाईए इस एप को download करें डॉनलोड करके सर्जी अपको रजिस्ट्रेसन करना है रजिस्ट्रेशन करकेalyst है तो सारे बीढ़ुक करने के बाद वहाँ पे आपको सारा टेस्ट रीज दिखाएगा 123 अभी तिन ही अपन्लोड हुआ है वتمिस्यानी जैसे पर इफ्लोड होगा, वैसे वैसे दिखाएंगा आपको, तो फ़र्ष्ट टेश्ट स्रीज जो होगा वो सारे लोगों के लिफ्रियत उस पे क्लिक करिएगा और उसमें 90 कोशन रहेगा हिंदी से 15, इंगली से 15, मैथ से 15, साइन से 25 और जीके से 20 यानि जैसे आपके परिछा में पूछे जाते हैं तो टेश्ट स्रीज सारे लोग जोईन करिएगा सर टे पीसी है सर आपका, क्या आप 10 मैच कहल कर जाओगे सर कितना मैच, पूरे 10 मैच खेल कर जाओगे एकजाम देने तो आपको मालूम होगा कि हा मेरा एकजाम में किस परकार का, किस लेवल का कोशन पूछा जाएगा, तो 10 मैच खेलिए सर 60 रुपया पेमिंट करिए, 10 मैच खे है 60 रुपय का वहीं पर चटाक सु पेमिंट करेगा और पटाक सुन जोईन करेगा फटाक सुन है न तो चलिए सर आगे बढ़ते हैं और जानते कि एडमिट कार्ड कब आएगा और आप लोगों का परिच्छा कब होगा काफी लोग परेशान है कि एडमिट कार्ड कब आएगा सर और परिच्छा कब होगा तो मैं बता दू सर आप लोगों का एडमिट कार्ड अपने दिर्धारी समय यानि कि 13 जुन को रिलिज किया जाएगा 13 June को आजाएगा सर 10 से 12 बजे तक आजाएगा ठीक है ओं मैं अपडेट कर दूँगा 13 June को आप लोगों का Admit card आजाएगा सर Admit card आजाएगा क्या हैगा Admit card आजाएगा 13 June को Admit card आप लोगों का आजाएगा सर अब सवाले सर परिछा कब होगा 13 जुन को, 13 जुन को आप लोगों का Admit Card आ जाएगा, किस तारी को? 13 जुन को Admit Card आएगा, 23 जुन को Exam हो जाएगा, तो इसमें कोई Changes नहीं है सर, कोई Changes नहीं होगा सर, आपके निर्धारित समय पर ही, आप लोगों का Admit Card और आप लोगों का Exam लिया जाएगा, क्यूंकि सर, Already, session लेट नहीं करना है सर, क्यूंकि आप लोगों को मालूम है सर, result आएगा, एक महिना लगेगा, 20 से 25 दिन लगता है, एक महिना नहीं लगता है, 25 दिन लगभग लगता है, 20 से 25 दिन, result आएगा, उसके बाद फिर Concelling होगा, फिर Document Verification होगा, फिर आपका अपगरेशन चलता है, first round, second round, third, फिर आपका mop up round, यह समय दो-तीन महिने का समय लगता है सर, फिर उसके बाद admission होगा, तो यह सब काफी लंबा process होता है सर, और यह पूरा December चला जाएगा आपका सर, ठीक है, परतेक साल का record है सर, December जनवरी में जाके admission होगा, तो session late नहों, इसके लिए सारा process जल्दी-जल्दी करने की कोशिस की जाती है, तो आप लोगों का सर, 23 जुन को exam है, 13 जुन को admit card आ जाएगा, तो आप सब लोग परिशान नहीं होगे, admit card आने के बाद मैं बताऊंगा, कैसे download करना है, और क्या-क्या आपको लेकर exam center पर जाने होते हैं, ठीक है, और हाँ, ब लोगों का dot था, वो clear हो गया होगा, परेशान नहीं होना है, 13 जुन को admit card, 13 जुन को परिच्छा, धन्यवाद